स्टूडेंट आज हम आपके सामने लेके आए हैं English स्पोकन या english grammar कुछ भी समझें आपको अगर English सीखना है एकदम basic से तो आप हमारे चैनल पर स्टे हो जाइए। वैसे भी बहुत सारे प्लेलिस्ट हम बना चुके हैं, अगर आप प्लेलिस्ट चेक करना चाहते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। तीन चार प्लेलिस्ट हैं English रिलेटेड, उसको आप जरूर चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर आज हम जो बताएंगे वो है आज आपका Was और Were का यूजेज। Was और Were का मतलब आप समझते हैं कि ये पास्ट से रिलेटेड रखता है, मतलब पीछे बीती बातों से रिलेटेड रखता है। मतलब Was का मतलब होता है था, थी, और Were का मतलब होता है थे। कुछ ऐसे ही भाषा के रूप में हम इसको समझेंगे, English और हिंदी दोनों को मिला करके। यहाँ पर आज आपका, इसके पहले हमने पढ़ा था To be का यूजेज में आपका is, am, are, तीनों का यूजेज हमने बहुत अच्छी तरीके से देखा था। तो ज़रूर आज यहाँ पर भी देख लीजिएगा। ये जितनी भी चीज़ें यहाँ पर मैंने लिखा हूँ यहाँ पर आपको समझाऊंगा एकदम स्टेप बाय स्टेप। अगर आवाज़ को क्लियरिटी ना मिल रही हो, इसलिए मैंने माइक को करीब ले लिया है, तो इसके लिए सॉरी। तो फेस मत देखिएगा आप, पूरा पीडीएफ पहले देखिएगा, इसमें क्या-क्या मैटर है और आपको क्या-क्या चीज़ें कैसे करना है वो चीज़ें देखिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए सभी के आपको यहाँ पर नियम के साथ उदाहरण आपको मिलेंगे और उसके साथ ही साथ यहाँ पर हम अगर आपको देखेंगे तो यहाँ पर आपको इसके बारे में पहले पढ़ लेते हैं क्या-क्या चीज़ें हैं। देखिए वैसे हम समझते हैं हमारे दैनिक जीवन में जी अंग्रेजी का प्रयोग करते हैं कहीं ना कहीं Was और Were का प्रयोग पढ़ने लिखने में मिलता है, मतलब ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पर एक पॉइंट लिखा हुआ है कि जो Was और Were होता है ना, वो सिंपल पास्ट टेंस में और एक्सिलरी वर्ब के रूप में किया जाता है। Was का प्रयोग सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए नाउन्स के साथ और Were का प्रयोग प्लूरल सब्जेक्ट के साथ नाउन के साथ किया जाता है। मतलब अगर आप Was यूज कर रहे हैं तो आपको सिंगुलर सब्जेक्ट, मतलब सिंगुलर मतलब एक वचन, एक वचन मतलब आप समझ सकते हैं कोई भी पर्सन, कोई भी वस्तु, कोई भी व्यक्ति एक हो तो वहां पर एक वचन, अगर एक से ज्यादा हो तो वहां पर बहुवचन। साथ ही साथ अगर वहां पर व्यक्ति ना हो, वस्तु ना हो, तो उसको जो भी सांकेतिक भाषा के रूप में यूज करेंगे, एज ए प्रोनाउन के रूप में यूज करेंगे ना, तो वो हमारा भी कर्ता होगा। जैसे ही होगा, सी होगा, यहाँ पर मैंने लिखा है, मतलब यहाँ पर लिखा गया है, देखिए ये सभी चीज ही हो गए, सी हो गए, इट हो गए, दिस हो गए, दैट, ये सभी सिंगुलर नाउन मतलब एक वचन करता है। याद कर लीजिएगा हमेशा English में कभी भी तो आपको प्रयोग में आएगा। इसके साथ हम Was लगाएंगे, Was लगाएंगे। Was क्यों लगाएंगे? पता है कि Was का मतलब जो होगा था और थी होगा, ठीक है। मतलब वह था तो वह का मतलब ही हो गया और था का मतलब Was, मतलब ही के साथ Was लगेगा। वह थी मतलब सी Was लगेगा। इसी तरीके that Was लगेगा, वह था, वह थी, कुछ एक वचनकर्ता के साथ। ये सारी चीजें basic से हैं, आपको अच्छी तरीके से समझना है। यहाँ पर देखते हैं जैसे के रूप में he was, she was, I was, this was, that was, and इसी तरीके से आपका और भी है, यहाँ पर देखते जाइएगा। यहाँ पर राम Was, मतलब कोई भी नेम हो, चाहे आपका कोई भी नेम हो, चाहे वो लेडी हो, जेंट्स हो, अदर नेम कुछ भी हो, नेम तो नेम, मतलब नाम के साथ भी हमारा Was लगेगा।
और यहाँ पर the girls was, sorry girls नहीं गर्ल है, the boy was, the man was, the cow was, ठीक है। तो ये सब एक है। देखिए the cow का मतलब हुआ एक गाय की बात हो रही है। अगर यहाँ पर काउज होता ना तो बहुवचन होता, मैन है यहाँ पर, न कि मेन है। तो यहाँ पर देखिएगा बॉय है, बॉयज नहीं है। बॉयज होता तो यहाँ पर बहुवचन होता, और बहुवचन होता तो हमें क्या लगता, वर लगता। वर और वाज और वर में हम समझते हैं ये सारी बातें। देखिए वाज का हमारा मतलब जो होगा वो हम था और थी के रूप में प्रयोग करेंगे, और उसी तरीके से वर का प्रयोग हम थे के रूप में करेंगे। तो ये बातें ध्यान रखना। इसके साथ साथ हम जो बहुवचन और कर्ता होते हैं जिसके साथ जिसके साथ हमारा यस या यस लगा रहता है, ये भी हमारा क्या होता है, इसके साथ भी हम वर प्रयोग करेंगे। जिस नाउन के साथ हमारा ये लगा रहे उसके साथ भी हम वर का प्रयोग करेंगे। याद रखना बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे अभी आ गया आपका एलिफेंट्स आ गया, मान लीजिए ये आपका यहाँ पर हो गया कि मान लीजिए एलिफेंट है, मान लीजिए एलिफेंट है तो अभी वाज लगेगा, लेकिन एस हो गया तो यहाँ पर एलिफेंट्स हो जाएगा, तो यहाँ पर वर लगेगा। तो बात को समझ गए, बहुवचन के साथ वर और एक वचन के साथ वाज, कंफर्म। चलिए यहाँ पर और चीज़ें पढ़ते हैं, उसके बाद दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि वर का प्रयोग जो होता है यू हो गया, वी हो गया, एंड they, these, those, सभी का मतलब ये इसका मतलब होता है ये, इसका मतलब होता है वे, इसका भी मतलब होता है वे। ये वे जो होता है सांकेतिक रूप में, सूचक रूप में। देखिए कभी कभी बच्चे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, आप भी कंफ्यूज हो जाते होंगे। जो हमारा दोज और दे, दे होता है, यहाँ पर कंफ्यूजन आपको बहुत सारे है। यहाँ पर एक आपका यहाँ पर दे हो गया, दूसरा आपका यहाँ पर क्या हो गया, दोज हो गया। इसका भी मतलब वे हो गया, इसका भी मतलब हो गया, दोनों में कंफ्यूजन देखिए। ये जो होता हमारा सूचक के रूप में होगा, किसके रूप में, सूच, ये नहीं सॉरी ये वाला, ये किसके रूप में होगा, सूचक के रूप में होगा, ठीक है। हमारा ये सूचक के रूप में हो गया। और ये जो है ना, ये वाला हमारा जो होगा, ये हमारा किसके रूप में होगा, ये तो हमारा होगा जैसे कोई भी पर्सन हो, कोई व्यक्ति हो, कोई आ, मतलब यहाँ पर कोई पर्सन हो, कोई भी पर्सन हो तो हमारा यहाँ पर होगा। पर्सन में आपका लेडीज और जेंट्स दोनों, मेल एंड फीमेल दोनों, चाहे जो भी हो, उसके लिए हम दे का प्रयोग कर लेंगे। जैसे भी देखो कोई मतलब यहाँ पर बच्चे हों और उनको बोल रहे हैं कि वे खेलते हैं, तो ऐसा हो गया कि मतलब उसकी बात हो रही है। अगर हम ऐसा कुछ जिसको हम जान नहीं रहे, बस केवल दिखा रहे हैं कि वो बच्चे हैं, वे गधे हैं, वे गधे थे, वे बच्चे थे, वे छात्राएं थीं, कुछ ऐसे हम बता रहे हैं ना, सूचक के रूप में दिखा रहे हैं ना, जिसको हम जान नहीं रहे हैं उसके बारे में बताने के लिए उसको दिखा रहे हैं। जब हम कोई चीज़ दिखा के बात कर रहे हैं ना, तो हम this that in सबको बात बता रहे हैं। लेकिन अगर कोई पर्सन पर्सनल उस पर्सन की बात कर रहे हैं, उस व्यक्ति की, उस नाउन की बात कर रहे हैं कि वो जैसे भी मतलब वहाँ पर बहुत बच्चे हैं, बोल दिए कि दो हज़ार बॉयज, मतलब मैंने बोल दिया कि दो हज़ार बॉयज वो वो बच्चे हैं, लेकिन अगर उन बच्चों के पर्सनल हम बातें, बच्चों की बातें करने चलें कि वो बच्चे, मतलब अगर हम उन बच्चों की बात करने चलें कि वे खेलते हैं, मतलब दे वो खेलते हैं ना, तो दे, अब, अब उसको तो टेंस के रूप में आपको पता है कि क्या लगेगा। तो ये चीज़ समझना, मतलब पर्सनल उनकी बात करने लगे तो दे की यूज, बाकी हम सूचना के मतलब सूचक के रूप में यूज कर रहे हैं तो हम दोज का प्रयोग करेंगे। ये चीज़ें आपको ध्यान देना है। यहाँ पर आपको हम आगे लेके चलते हैं, देख लीजिए यहाँ पर भी आपका है, जैसे यहाँ पर you are.
You are के बाद they are और उसके बाद वी आर और इसके बाद these are and those are. तो ये देखिए कभी कभी इसको बहुत सारे लोग बोलते हैं, इसको आपको वर बोलना है, क्या बोलना है, वर बोलना है, और इसको कभी कभी जो बोलते हैं उसको बोलते हैं वेयर बोलते हैं। तो ये चीज़ें आपको ये करेक्ट है, इसको आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद और चीज़ें क्या है इसको देखते हैं। यहाँ पर इसमें भैया और एग्जाम्पल है, जैसे द गर्ल्स. अभी यहाँ पर अगर ये यही चीज़ होता है इस तरीके से द गर्ल, तो इसके साथ वाज होता, लेकिन यहाँ पर यस लग गया तो वर हो गया। इसी तरीके से बॉय तो वर हो गया, अगर ये यस हटा दिया गया तो आपका वाज हो गया। ठीक, ऐसे ही देखिए मैन हो गया, यहाँ पर काउज हो गया, मतलब बहुवचन। अब एक वचन बहुवचन पर चर्चा खत्म, समझ लिए। अब यहाँ पर हम देख लेंगे प्रोनाउन के रूप में, मतलब इसको हम कैसे समझते हैं कि I was, we were, you were, you were. ठीक है, जब हमारा सेकंड यहाँ पर आपका फर्स्ट आपका पर्सन में है ये चीज़ें, थर्ड पर्सन का ही हो गया, सी हो गया, इट हो गया और नाम हो गया, दे आपका यहाँ पर आता है। ये तो आपका प्रोनाउन के रूप में हो गए। उसके बाद इसका मीनिंग हम देख लेते हैं, मीनिंग के रूप में क्या अर्थ है। मीनिंग मैंने पहले बताया, इसका अर्थ था थी होता है, उसका मतलब थे और थी होता है। ठीक है, मतलब जब भी हम वाज का प्रयोग करेंगे तो इसका मतलब वाज के रूप में हमारा क्या होगा, था और थी होगा। और जब हम वर का प्रयोग करेंगे थे और थी होंगी। देखिए थी भी होती हैं, कभी आपको ये क्लियर नहीं, जैसे आप यहाँ पर ध्यान देते हैं है होता है, इसके बाद है होता है, ये आपका एक वचन होता है, ये आपका एक वचन होता है, ये आपका बहुवचन होता है, ये आपका बहुवचन होता है। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर आपका क्या होता है, एक था होता है और एक थी होता है। ठीक है, ये ये थी होता है और ये थी होता है, ये एक वचन हो गया, ये बहुवचन। थी थी, बिंदी के रूप में फर्क है, बिंदु देख रहे हैं ना, बिंदी आपका जो लगी हुई है। इसके बाद यहाँ पर वाज और ऑक्सिलरी वर्ब के रूप में कैसे प्रयोग करते हैं इसको देखते हैं। इसके रूप में हम यहाँ पर समझते हैं जो कि इसका स्ट्रक्चर कैसे होगा, सब्जेक्ट होगा, was वर होगा, कंप्लीमेंट होगा, जो कि कंप्लीमेंट में आपका नाउन, एडजेक्टिव, प्रीपोजिशन, जो आपका आपका प्रीपोजिशनल होता है वो फ्रेज होते हैं उनको यूज कर सकते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस का इस तरीके से। वह दुखी था, अब बोलिए वह दुखी था तो वह का क्या होगा, वह का पता है कि वह लेडीज है जेंट्स है, तो हमारा जेंट्स के हिसाब से तो ही ही होगा, तो यहाँ पर ही हो गया। उसके बाद था कि हम किनारे जाएंगे, जो हमारा वर्ब होता है मैं उसको देखूंगा, जो हमारा ऑक्सिलरी वर्ब है इसको देखेंगे, auxiliary verb, modal auxiliary verb या हेल्पिंग वर्ब, इन सभी को देखते हैं, तभी हम कर्ता के बाद यही हमें ध्यान देना है। तो यहाँ पर he was sad, he was sad, और वह तुम्हारी माता जी थी, शिवाजी और मदर। एंड इसी तरीके से और सारे एग्जाम्पल हैं, यहाँ पर देखते जाइएगा। श्याम श्याम कानपुर में था, श्याम वाज इन कानपुर। चोर बहुत चालाक था, चोर बहुत चालाक था। अब चोर जो है ना एक अपनी कैटेगरी बता रहा है, जो कि हम समझ सकते हैं नाउन की कैटेगरी में आता है, तो इसके हम एक दी का प्रयोग करेंगे। हम यहाँ पर the thief was clever, ठीक है, मैं कल व्यस्त था, मैं आई के साथ वाज ही लगेगा, I was busy yesterday, पीछे की बात रही। अब यार ध्यान देना, था थी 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 आ रहा है ना, तो मतलब पीछे की बात हो रही है, हमेशा वही बोल, वह खेलता था, मतलब वह वह रहीम था, तुम गए थे, तो ये मतलब था थे थे मतलब पीछे की बात है। अब पीछे की बात हो रही है तब इनको समझ लेना। अब यहाँ पर हमारा जो जो हमारा ऑक्सिलरी है कुछ इस तरीके से, हम कल घर थे, ओ सॉरी, हाँ हम कल घर थे तो we were at home yesterday, ठीक है। वे पार्क में थे। अभी देखिए एट होम लगा है, अब यहाँ पर जो प्रीपोजिशन होते हैं इनकी क्लास जब भी आएगी ना तो आपको सारी चीज़ें समझ आएंगी, अच्छे से डिटेल में समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या काम करना है, कभी भी जब शुरू करें ना तो आप पहले सबसे पहले जो आगे का सेंटेंस हो उसको लिखें, फिर आप चले जाइएगा डायरेक्ट आप पीछे जो ऑक्सिलरी होता है उसका आप देखिएगा, फिर ऐसे पीछे होते हुए चले आइएगा। तो आप ट्रेंड्स जो है ये आप इसको आप English बनाने का एक रूल समझ लीजिएगा तो आपको बहुत ही आसान हो जाएगा। चलिए देखिए इसी तरीके हम काम करते हैं। सुंदरलाल बहुत विद्वान था, सुंदरलाल बहुत विद्वान था, ठीक है, सुंदरलाल बहुत विद्वान था। अच्छा, सुंदरलाल बहुत विद्वान था, तो एक बार ध्यान दीजिए कि पहले तो हम चले यहाँ पर स्टार्ट वाले पॉइंट को, पहले हमने स्टार्ट वाले पॉइंट को पकड़ा, यहाँ पर पहले मैंने स्टार्ट वाले पॉइंट को, पहले ये वाला पॉइंट, ये हमारा कौन सा पॉइंट होगा, फर्स्ट पॉइंट। उसके बाद यहाँ पर चले जाइए सेकंड पॉइंट, उसके बाद आप यहाँ पर चले जाइए थर्ड पॉइंट, ठीक है। तो ऐसे ही हमें बैक होना है। तो आप देखिए यहाँ पर हमारा पहले क्या था, सुंदरलाल, तो हम पहले सुंदरलाल को लिखे, पीछे अगर हम चले जाते हैं तो यहाँ पर था, था तो मैंने था को लिखा सेकंड, उसके बाद थर्ड और आगे आइए, आगे हमारा क्या था, बहुत विद्वान व्यक्ति, तो बहुत विद्वान व्यक्ति मतलब हुआ कि आप बहुत विद्वान है, मतलब वाज तो लिख दिए था कि, और उसके बाद learn मैन हो गया ना, उसी तरीके से करना है ना, मैंने बोला ना तो इसी तरीके से आप समझना है। इसके बाद हम चलते हैं और ऊपर, हम्म, थोड़ा मेरा डाक भाई डॉक्टर था, तो my brother was a doctor, कल मैं उसके साथ था, yesterday I was with her. And यहाँ पर नेगेटिव सेंटेंस के रूप में अगर नेगेटिव हो ना तो आपको क्या करना है, जो ये आपने वाज यूज किया था, वाज के बाद आप नॉट का यूज करेंगे, और जो वर आपने यूज किया था इसके बाद हम नॉट का यूज करेंगे, ठीक है, ये बात ध्यान देना बस, ठीक है। यहाँ पर चलते हैं तो देखते हैं यहाँ पर वाज और वर के बाद हम not use करना, बाकी सारे फार्मूले पूरा वही है। मतलब तुम कल बीमार नहीं थे, अगर यही कर, यही होता कि तुम कल बीमार थे तो आपका तुम कल बीमार थे तो पहले इस तरीके का you were ill yesterday, क्या होता यस्टरडे, ये आपका होता क्या अफर्मेटिव में, लेकिन निगेटिव है तो वर के बाद नॉट लग जाएगा और यहाँ पर हिंदी आ जाएगी नहीं, मतलब तुम कल बीमार नहीं थे। सेम ऐसे ही सारी चीज़ें करना है, मतलब अपने अफर्मेटिव को समझा तो निगेटिव को आपको करना है, ऑक्सिलरी के बाद आपको नॉट लगा देना है। तो आज रविवार नहीं था, it was not Sunday today, कल सर्दी नहीं थी, it was not cold yesterday. देखिए इट का यूजेज जो होता है उसको अलग बताया जाएगा, आप यहाँ पर देयर का यूजेज जो होता है इसको अलग बताया जाएगा, इसका एक अलग चैप्टर होगा, हम उसको अलग रिवीजन करेंगे विद ऐसे पीडीएफ के साथ ही यूज करेंगे। पीडीएफ चाहिए तो आपको हमें कमेंट कर देना है। टेलीग्राम चैनल जो है हमारे टेलीग्राम से आप हमें वहाँ पर मिल जाइएगा, वहाँ पर हम इसको डाल भी देंगे। बट यार कुछ लोग अपना इसको शेयर करिए, इसको आप पहुँचिए, basic चीज़ें हैं, इसको आप अच्छी तरीके से पहले अगर आप रिवीजन कर लेते हैं तो आपको ही लाभ होगा और जिसको आप फ़ायदा देंगे उसको भी होगा। यहाँ पर देखिए इसके बाद हमारा अगला क्या है, वो चोर नहीं थे तो दे वर not thieves, वह गरीब नहीं था तो ही वाज not poor, वे कल पार्क में नहीं थे, they were not in park. देखिए इन किसके लिए लगा, मे के लिए लगा, ठीक है। और the park मतलब हो गया आपका मैदान, मतलब पार्क जिसमें टहला जाता है, खेला जाता है, कुछ इस तरीके की चीज़ें, ठीक है। तो ये हो गई। उसके बाद हम देखते हैं।
यहाँ पर गांव में एक कुआं था, क्या है यहाँ पर, गांव में एक कुआं था, तो गांव में एक कुआं था। तो अब यहाँ पर देखिए देयर के यूजेज तो मैंने बोला कि देयर के यूजेज मैं अलग तरीके से देखूंगा। अब यहाँ पर देयर का मैं एक शॉर्ट यूजेज मैं बता देता हूँ, बहुत सारे यूजेज होते हैं लेकिन एक, आ, अधिकतर यूज होने वाला देयर के यूजेज में बताता हूँ, जहाँ पर आपको क्या दिखाया जाए, अनुपस्थिति एंड उपस्थिति, क्या एंड उपस्थिति, ठीक है। ये मतलब जहां पर कोई करता ना हो और किसी चीज़ की उपस्थिति और अनुपस्थिति दिखाई जाए तो वहां पर कुछ इस तरीके का यूजेज होगा। इसी तरीके से हम इट का यूजेज दिखाते हैं। तो इट का यूजेज हम समय के लिए करते हैं, किसके लिए, समय में आपका कुछ भी हो, दिन हो, महीना हो, ठीक है, साल हो, टाइम हो, ठीक है, कुछ भी हो, तो इसके लिए हम इट का प्रयोग करेंगे। ध्यान दीजिएगा, यानी समय के लिए मौसम हो, कोई भी समय, मौसम में भी होता है समय ना, तो इस तरीके से आप इट का प्रयोग। अब basic तरीके से आपको पता होगा, तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है कि देखिए, वो कल पार्क में नहीं थे, तो यहाँ पर अनुपस्थित की बात हुई, इसलिए देयर का यूजेज हो गया। बाकी थे के लिए तो वर ही लगा, not in सारी सारी चीज़ें ना। तुम्हारा कमरा साफ नहीं था, your room was not clean, गांव में कुआं नहीं था, फिर कुआं की बात हो, कुआं क्या था, नहीं था, मतलब अगर होता तब भी उपस्थित, नहीं होता तब भी उपस्थित, इसके लिए देयर का यूजेज हो गया यहाँ पर। वह काला कौवा प्यासा नहीं था, तो that crow was not thirsty. And उसके बाद आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस आता है। इंट्रोगेटिव सेंटेंस का समझिए बात, अभी आप लगा रहे थे जब कर्ता लगा रहे थे, क्या लगा रहे थे, कर्ता। जब आप सब्जेक्ट लगा रहे थे, सब्जेक्ट के बाद आप जो एक्सिलरी लगा रहे थे, जो एक्सिलरी वर्ब लगा रहे थे, इसके बाद आप नॉट लगा रहे थे ना, तो इस एक्सिलरी वर्ब को क्या करना है, उठा के आपको आगे कर देना है। कहाँ कर देना, आगे। तो आगे कर देंगे तो इसका मतलब यहाँ चला आएगा, सब्जेक्ट के बाद सीधा आपका नॉट आएगा। अगर निगेटिव रहेगा तभी नॉट लगाना, मत लगाना। उसके बाद यहाँ पर देखिए कुछ चीज़ें हैं, इसको हम दिखा देते हैं। लाइट चली गई है थोड़ा, इसलिए प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर देखिए आगे हम दिखा देते हैं, क्या तुम खुश थे, तो वर्ब you happy and आपका है अगला कि वह क्या वह कल नाराज़ था, तो was he angry yesterday, क्या तुम कल तुम्हारे साथ था, तो was I with, मतलब ये सारी चीज़ें आपको उसी तरीके पे हैं, ये आपको पीडीएफ में देख लेना है, आपको यहाँ पर साइड में दिख रहा होगा। तो इसके साथ साथ आपका पूरा एग्जाम्पल, यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। यहाँ पर इंट्रोगेटिव निगेटिव डब्ल्यू वर्ड जो आपका डब्ल्यू एच टाइप होते हैं, डब्ल्यू एच टाइप को आप समझ सकते हैं। डब्ल्यू एच टाइप होते हैं जिसको मतलब बोलते हैं प्रश्नवाचक शब्द। क्या बोलते हैं, प्रश्नवाचक शब्द। प्रश्नवाचक शब्द को आपको याद कर लेना। सबसे पहला काम क्या करना है, प्रश्नवाचक शब्द को याद कर लेना। प्रश्नवाचक शब्द जैसे आपको पता है कि यहाँ पर आपका हाउ हो गया, आपका वाई हो गया, उसके बाद आपका वेन हो गया, उसके बाद आपका हु हो गया, उसके बाद आपका वाट हो गया, एंड इसी तरीके से वेयर हो गया। इन सभी को आपको याद करना है। इन सब के साथ जब ये कभी भी आए बीच में ना, सबसे पहले इनकी English लिखिएगा। सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड की English देखिए, क्वेश्चन वर्ड की, उसके बाद was और वर लगाना, तब जाके सब्जेक्ट। अभी तक देखिए जब क्या से शुरू हो रहा था, वो इसके पीछे क्या था, क्या से शुरू होता है। जब क्या से शुरू हो तब आपको क्या करना है, तब आपको was और वर रखना है, तब सब्जेक्ट, यहीं से आपका तब बनेगा। लेकिन अगर आपका ये प्रश्नवाचक शब्द आ गए तब आपको ऐसे लिखना है। कैसे लिखना है, इन तरीके से लगाना है।
तो यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड को पहले रख देंगे। जैसे कल मौसम कैसा था, तो कैसे की English पहले लिखी जाएगी, यहाँ पर लिखी गई, उसके बाद Was the weather yesterday. इसी तरीके से कौन सा दिन था, कौन सा की English पहले यहाँ पर लिखी गई है, उसके बाद आपका Was it yesterday. तुम्हारे पिताजी नाराज क्यों थे, तो क्यों की English देखिए पहले लिखी गई है, उसके बाद Was your father angry. तो आपको समझ लेना है बारीकी से, इसी तरीके से आपको सारी चीज़ समझना है। इसको हम वहाँ पर भी आपको डिटेल बताएंगे, अभी बहुत सारे इंपॉर्टेंट हैं, तो कभी भी हम इसको शॉर्टकट में एक तरीका बताएंगे इन निगेटिव इंट्रोगेटिव का आपको कैसे यूजेज करना है। पहले आप क्रियाओं को समझ लीजिए, जो वर्ब है उनको भी अच्छी तरीके से समझ लीजिए, उसके बाद आपको देंगे। तुम्हारे घर पर कल कौन था, तो ये चीज़ें हैं कि who was at your home yesterday. अब यहाँ पर तुम कैसे थे, तो कैसे की English पहले लिखी गई है, उसके बाद थे की, उसके बाद यू। तो आपको ध्यान देना है जब भी प्रश्नवाचक, जब भी ये वाला चिन्ह है तब आपको ध्यान देना है जो आपका ऑक्सिलरी वर्ब है इसको हमेशा सब्जेक्ट से पहले रखना है, याद रखना। और अगर आपका डब्ल्यू एच वर्ड आ जा रहा है, डब्ल्यू एच वाले आपका ये आ रहा है, तो इसको भी आपको इससे पहले भी रख देना है, बस यही ध्यान देना है, ठीक है। तो बातें, इस घर का मालिक कौन था, तो how was the owner of house, तो ये हो गया आपका। उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे हैं। अब यहाँ पर इंट्रोगेटिव निगेटिव, इंट्रोगेटिव निगेटिव में क्या होता है कि आपका नॉट वहीं लगना है। नॉट आपका कहाँ लगता था, वर्ब से पहले, याद रखना, वर्ब से पहले। वर्ब पर तो इसमें तो है नहीं, जब वर्ब नहीं है तो आपका एडजेक्टिव होगा, एडजेक्टिव नहीं है तो आपका यहाँ पर आ, और अदर तरीके की चीज़ें हो सकती हैं, कॉम्प्लीमेंट हो सकता है, वहाँ पर लगाना है। तो आपको यानी कि कर्ता के बाद लगाना है, किसके बाद लगाना है, कर्ता के बाद आपको नॉट लगा देना है। यहाँ पर देखेंगे तो was Shyam not honest, were you not with me, were you in hall cinema. तो यहाँ पर देखेंगे तो सारी चीज़ें आपको नॉट कहाँ लगा हुआ ये, ये हो गया आपको। उसके बाद कभी-कभी क्या होता है, Was और Were का प्रयोग पास्ट कंटिन्यूअस में भी होता है। अगर आप टेंस पढ़ते हैं तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में Was और Were का प्रयोग होता है। कब होता है, हेल्पिंग रूप में होता है, वहाँ पर ऑक्सिलरी वर्ब नहीं, यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब के रूप में यानी एच बी के रूप में होता है। और कब होता है, जब रहा था, रही थी, रहे थे, हुआ था, इस तरीके की चीज़ें आती हैं तब। जैसे देखिए, वह कल कार चला रहा था तो he was driving a car yesterday. Shyam और माता पिता के साथ कानपुर जा रहा था तो वो आज going to Kanpur, going to Kanpur, तो इस तरीके की चीज़ें हैं। तो आपको कंटिन्यूअस में भी बताना है, तो टेंस पढ़ेंगे तो आपको पता है। कुछ पैसिव वॉइस में भी होता है, तो पैसिव वॉइस को यहाँ पर ज़्यादा हम रीड नहीं करेंगे, पैसिव वॉइस को थोड़ा अलग तरीके से एक्टिव पैसिव में देखेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा इट और देयर के रूप में है, इट और देयर के इट के साथ Was होगा और पास्ट टेंस में ही होगा। और इट का प्रयोग जैसे कल रविवार था, it was Sunday और it was very cold today, मतलब जहाँ पर था थे थी आ रहा है तो उसी ग्रुप में हम यूज कर लेंगे, आपको समझ में बातें वैसे भी आ गई। देयर के साथ मैंने बताया कि देयर के साथ भी यूज कर सकते हैं, किसी व्यक्ति की कहीं होने या ना होने पर करते हैं। तो इस तरीके से आप देखते हैं यहाँ पर गिलास में पानी था, यहाँ पर है तो गिलास में पानी था, तो there was a little water in the glass, थोड़ा मतलब होता है ए लिटिल। और उसके बाद छत पर चोर था, there was a thief on the roof, कमरे पे कमरे में एक बिल्ली थी, तो that there was a cat in the room. Park में कुछ लोग थे, there was some people in the park. Bharat में 29 राज्य हैं, मतलब 29 राज्य हैं, तो there was a 29 state in India. तो इस तरीके से चीज़ें और प्रैक्टिस के लिए कुछ यहाँ पर है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेने के बाद इसको आप हल करिएगा, हो सकता है आपको बहुत ही लाभ हो। यहाँ पर इसका आंसर है, आंसर आप मेमोराइज कर लीजिएगा। और इसी तरीके से दूसरा एक्सरसाइज है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा।
और इसका आंसर यहाँ पर है, इसको भी आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेकर के इसको मिला लीजिए। तीसरा यहाँ पर है, तीसरा का एक्सरसाइज आपका यहाँ पर है, उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर आपको मिल जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें थी, आपको इस तरीके से समझना है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट कर देना, हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। और उसके बाद मैं बोलता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप एक बार क्या करिएगा, प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा। क्या करिएगा, प्लेलिस्ट को आप चेक कर लीजिए। प्लेलिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, चेक करना ज़रूर। प्लेलिस्ट एक बार, प्लेलिस्ट आपको मज़ेदार मिलेंगी। उसके बाद कमेंट भी आपको कर देना है, क्या कर देना है, कमेंट जरूर कर देना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थोड़ा लाइट ना होने के बाद जैसे अगर फेस में कमी हो आई हो तो कोई दिक्कत नहीं, पर पीडीएफ आपको दिख रहा होगा जरूर, ठीक है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड गुड बाय, बाय बाय।